बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome करती हूँ आपको अपने चैनल में। आज मैं आपके लिए लेकर आई मज़ेदार चटपटे झटपट बनने वाली mash ki daal k kabab। जी हाँ, mash ki daal के गोला kawab इतने मज़ेदार, यम्मी, डिलीशियस बनते हैं झटपट। आप ज़रूर बनाएं, ट्राई कीजिएगा। इतनी लजीज, इतने टेस्टी कि सब करेंगे तारीफ़। तो स्टार्ट करते हैं रेसिपी। तो अच्छे से मैंने mash ki daal ले ली थी, तकरीबन आप एक पाव mash ki daal ले लीजिएगा। बॉयल होने के बाद वो डबल हो जाती है। तो अच्छे से इसको वॉश करने के बाद बॉयल कर लीजिएगा, ठीक है। बॉयल करने के बाद इसे अच्छे से आपने इसका पानी बिल्कुल निचोड़ देना है, पानी नहीं रहना चाहिए। और फिर इसे आपने अच्छे से पीस लेना है, ठीक है। अच्छे से बारीक सा जैसे पाउडर टाइप का आपने इसको अच्छे से पीस लेना है। तो ये देखिए हमारी mash ki daal पिस चुकी है। आप इसके kawab बनाएंगे तो ज़रूर पसंद आएंगे। तो चलिए ऐड करते हैं मसाले। हाफ़ टेबल स्पून मैं इसमें डाल रही हूँ पिसी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टेबल स्पून में लाल कुटी हुई मिर्च ऐड कर रही हूँ और हाफ़ टेबल स्पून ही मैंने नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा ऐड किया है, हाफ़ टेबल स्पून गरम मसाला और हाफ़ टेबल स्पून ही चाट मसाला शामिल किया है। हरा धनिया फ़्रेश हो या पुदीना फ़्रेश हो तो डाल सकते हैं। मैं पुदीना मेरे पास नहीं था, मैं सुखा के रख देती हूँ और जब ज़रूरत होती है तो इस तरह मैश कर लेती हूँ, तो इजीली काम बन जाता है। तो अच्छे से इनको आपने मिक्स कर लेना है ताकि मसाला चने की दाल अच्छे से mash ki daal अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद आपने चाहे तो गोल टिकिया बना लें, चाहे तो जैसे आपको शेप अच्छा लगे आप kawab बना लें, और चाहे तो आप बना के इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं। बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए इसको फ्राई करते हुए ना आप अंडा की जो जर्दी ना फेंट कर उसमें डिप करके फ्राई करेंगे तो ये टूटेंगे नहीं, ठीक है। मेरे पास अंडा <laughs> नहीं था अवेलेबल, मुझे बनाना था जल्दी से, तो बस मैंने झटपट बना लिया। लेकिन अगर बेहतरीन रिज़ल्ट के लिए मैंने आपको कह दिया है, ब्रेड क्रम्स भी लगाएंगे ना आप, अंडे की जर्दी लगाइएगा, ब्रेड क्रम्स लगाइएगा, फिर फ्राई करिएगा, बहुत बेहतरीन रिज़ल्ट आएगा। और बनते तो हैं ये लाजवाब, ठीक है। और ज़्यादा कुकिंग ऑयल में ये फ्राई बिल्कुल नहीं होंगे, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल ऐड करिएगा और फिर इसको ऊपर फ्राई करिएगा, डीप फ्राई नहीं करेंगे, ठीक है। हम इसे डीप फ्राई वाले नहीं हैं, ये हल्का सा आपने कुकिंग ऑयल शामिल करना है, मीडियम फ्लेम में इसको फ्राई करना है, एकदम आपने पलटना नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होते हैं ना, तो इस बात का आपने ख्याल रखना है कि ये टूटे ना। और अंडा आप अलग के फ्राई करेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया मैं जल्दी में थी तो अंडा नहीं लगाया मैंने, तो आपको मैंने गाइड कर दिया, ठीक है। ये देखिए माशाल्लाह से सुनहरी सुनहरी से हमारे kawab जो है ना वो रेडी हो चुके हैं, बहुत मज़ेदार। तो चलिए इसे डिश आउट करते हैं। बहुत ही मज़ेदार डिलीशियस बने हैं, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चने की दाल k kabab खाए हैं आपने, moong dal k kabab खाए हैं, mash ki daal k kabab ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बनाएगा। हेल्दी एंड टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार होते हैं। तो अब डेकोरेट के लिए आप इसमें पाइपिंग बैग में थोड़ा सा मायोनीज ऐड कर दीजिएगा और उसके ऊपर आप लगा सकते हैं। वैसे भी चटनी सॉस के साथ, रायते के साथ आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनेंगे।
और जो चैनल पे न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच जाए। और हाँ, अगर आप पेंसिल बन के किसी खुशी नहीं लिख सकते तो कोशिश करके ना एक अच्छी रबड़ बन जाए ताकि किसी का गम मिटा सकें। तो, तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा और ज़रूर अपना फीडबैक दीजिएगा रेसिपी बना के। तो मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी में, इजाज़त चाहती हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।